अस्सलामुअलैकुम welcome back to my channel lucknow ka nawabi zaika। और आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं besan ki barfi, जिसके लिए मैंने दो कप बेसन लिया है और एक आधा कप घी लिया है, एक कप शक्कर ली है और आधा कप पानी और चार पाँच इलायची, हरी इलायची। तो एक पैन हमने रख दिया है, इसमें हम चाशनी बनाएँगे तो इसमें हम डाल देते हैं शक्कर, पानी भी हम डाल देते हैं इसमें। अब इसे कंटिन्यू चलाते हुए हम इसकी चाशनी बनाएँगे। इसे चलाते रहना है वरना ये नीचे से जलने लगेगी। गैस का फ्लेम हाई रखा है मैंने। देखिए चशनी, चाशनी में हमारे उबाल आ चुका है। अब हम इसे पाँच छः मिनट के लिए और अच्छी तरीके से पकाएँगे, चाशनी हमारी गाढ़ी हो जाए। अब हमने जो इलायची कूट के रखी थी वो भी हम इसमें डाल देते हैं। इलायची से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। चाशनी हमारी हो गई, अब इसे हमें हाँ, साइड कर देते हैं और दूसरा पैन रख करके हम इसमें बेसन को भूनेंगे। पैन को गरम कर लेते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे घी। घी के मेल्ट होते ही हम इसमें डालेंगे बेसन। देखिए घी हमारा मेल्ट हो चुका है, अब हम इसमें बेसन डाल देंगे। अब हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। अगर हमने इसे नहीं चलाया तो इसमें गुठली पड़ जाएगी, जो सही तो हो जाएगी मगर काफ़ी टाइम लगेगा, मेहनत लगेगी, इसलिए आप इसे चलाते रहें। अभी ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, जैसे ही ये भुनने लगेगा तो ये पतला हो जाएगा। इसे कंटिन्यू मैं चला रही हूँ। देखिए अब ये इसकी थिकनेस कैसी हो गई है, थोड़ा सा ये पतला होने लगा है। एकदम स्लो गैस पे हमें इसे करना है। देखिए इसमें उबाल भी आ रहा है, अच्छी तरीके से पक रहा है हमारा बेसन। बहुत अच्छी तरीके से हमें इसे भूनना है। देखिए बेसन भूनते हुए कितनी अच्छी रंग में हो गया है। इसमें अब हम डाल देंगे चाशनी। बहुत आराम से आप चाशनी इसमें डालें। अच्छे से हम इसे चलाते रहेंगे। अब हमें इसे गाढ़ा होने तक के पकाना है।
देखिए, बेसन का मिक्सचर हमारा गाढ़ा हो रहा है। इसे और पाँच छः मिनट के लिए इसी तरीके से पकाएँगे। कंटिन्यू इसे हमें चलाना है और गैस की फ्लेम एकदम लो रखना है। देखिए, अच्छी तरीके से ये गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसे बस थोड़ी देर चला करके हम इसे बंद कर देंगे। एक प्लेट में मैंने घी लगा के रखा हुआ है बर्फ़ी को जमाने के लिए। थोड़े से ड्राई फ्रूट काट के इसमें आप डाल दें अगर आपको पसंद हो। जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं इसमें। मैंने बादाम और पिस्ता काट के डाला है। बेसन का मिक्सचर हमारा रेडी है बर्फ़ी बनने के लिए। देखिए, मैंने एक प्लेट में बटर पेपर लगा कर रखा है। बटर पेपर पे ही मैंने घी लगा लिया था। अब हम इसमें डाल देंगे बेसन का सारा मिक्सचर। अच्छी तरीके से इसे बस पकड़ के हिला देना है, हर जगह वो सेट हो जाता है। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट। आधे घंटे के लिए इसे हम रूम टेम्परेचर पे रूम टेम्परेचर पे आने के बाद में हम इसे कट करके फ्रिज में आधे घंटे के लिए रख देंगे। देखिए, बर्फ़ी हमारी बन करके रेडी है। इसे आप जो भी शेप आपको पसंद हो आप उसमें काट सकते हैं इसे। बहुत आराम से कट रही है, बहुत ही सॉफ्ट बर्फ़ी हमारी बनी है। बर्फ़ी के पीस देखिए अच्छी तरीके से मैंने कर लिए हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो आप भी ज़रूर बनाएँ शब बारात के मौके पर besan ki barfi और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपकी बर्फ़ी कैसी बनी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और दुआओं में मुझे याद रखें। इंशाअल्लाह मिलते ही हूँ कोई अच्छी सी रेसिपी के साथ में। अल्लाह हाफिज़।